नमस्कार मैं हूँ प्रविन और आप सभी का स्वागत है न्यूस क्लिक के शो डेली रॉंड अप में आई नज़र डालते हैं आज की मुख्य सुर्क्यों पर मध्यपदेश विधान सभा ने सदन में 1161 शब्दों के इस्तमाल पर लगाई रोक विधायकों ने जताया एतराज ट्रिबुनल सुधार बिल क्या है जिसकी वज़स से नौ ट्रिबुनल हो जाएंगे खत्म सीटू ने बंगाल में प्रवासी श्रमिकों की यूनियन बनाने की पहल की समझिये दंगा फैलाने की क्रोनोलोजी और आखिर में हम बात करेंगे क्रोना अपडेट की देश में 24 घंटों में 38,330 नए मामले 497 मरीजों की मौत बंधिपदिश विधानसबा सत्र के दोरान विधानसबा में 1161 सब्दों और मुहावरों के इस्तमाल पर रोक लगाने वाली एक पुस्तिका के पेश किये जाने के एक दिन बाद सत्तधारी और विपक्षी दलो की विधायकों ने इस पर एतराज जताया और पुस्तक से कु यार ब्रेस्ट पपू बंदुवा मजदूर बंटाधार जो कि पुरू मुख्यमंत्री दिग्विजद सिंग के लिए इस्तमाल किये जाने वाला तक्या कलाम है इन सभी को विधान सभा के अंदर असंसदी घोशित कर दिया गया है और अगर कोई इन में से किसी भी शब्द का इस्तमाल करता है तो शब्द को निकाल दिया जाएगा इस पुस्तिका पर एतराज जताते हुए पुरू प्रोटेम स्पीकर रामिश्वर सर्मा ने विधान सभा अध्यक्ष को चिठ्थी लिकर इस पुस्तिका से बंटाधार और नकसलवार शब्द को हटाने की मांग की इ उन्होंने सत्र के पहले दिन समाधाताओं से कहा बंटाधार शब्द पूर्व मुख्यमंत्री दिगविजस सिंग के शासन के लिए इस्तमाल किये जाने वाला एक रूपक है जो मध्यपदेश्ट के लोगों द्वारा उनके कुशासन के लिए दिया गया शब्द है यह भल मुख्यमंत्री कमलनाथ के बीच विश्व प्रतिभा दिवस यानि 9 अगस्त पर राजी की छुट्टी को खद्मिक किये जाने को लेकर हुई तीखी बहस के दौरान दोनों ने इस किताब में उलखित असंसदी शब्दों का जमकर इस्तमाल किया इस पर एतराज को लेकर श्रमिक यूनियन बनाने के बारे में गंभीर चिंतन किया था जिसकी सदस्यता अभियान हाल ही के महिनों में शुरू किया गया है यूनियन का कहना है कि अब तक उसने 40,000 से अधिक सदस्यों को सदस्यता दे दी है और उन्हें पहचान पत्रवी जारी कर दिये गये हैं पश अशले साल COVID-19 के प्रकूप के कारण जल्दबाजी में बिना सोचे समझे लगाए गए देश व्यापी लॉकडाउन के बीच देश भर के प्रवासी श्रमिकों को विबिन राज्यों में अपने कार रस्थलों से अपने मून अस्थानों तक या गावों कजबों लोटने पर दर्दनाग अनुभाव सहन करना पड़ा था इससे पहले सीटू ने 2020 में करनाटक में पहली प्रवासी यूनियन बनाई थी सीटू की नजरों में कुछ अन्य राज भी हैं जहां अभी ऐसी यूनियों की सुरुवात की जानी बाकी है राज में चल रहे आंशिक लोगडाउन ने सदस्ता अवियान में बादा डालने का काम किया है लेकिन इस आंशिक लोगडाउन से संग्ठन को आंशिक रूप से मदद भी मिली है क्योंकि अभी भी वापस आये प्रवासी श्रमिक काम पर वापस नहीं लोट पाए है 40,000 से अधिक सदस्य बनना मौजूदा इस्तिती की ही देन है जंतर मंतर पर लगे मुस्लिम विरोधी नारों में बिजेपी और हिंदुवादी संग्ठनों के सदस्यों की गिरफतारी के बाद फिर से उत्तर पुर्वी दिल्ली में फरवरी 2020 में हुए मुस्लिम विरोधी दंगों की याद ताजा होती दिखी दंगे फैलानी की क्रोनलोजी पर बात कर रही है वरिष्ट पत्रकार भाषा सिंग्ग आए सुनते हैं क्या है उनका नजरिया हम सब ने देखा कि देश की राजधानी में जनतर मंतर पर जहां परिंदा भी पर नहीं मार सकता दिल्ली पुलिस की इजाज़त के बिना पिछले 13 दिनों से वहां किसान संसर चल रही थी और मैं बता और पत्रकार कितनी बाधाओं को पार करते हुए किसान संसर पहुच रही यह वही जनतर मंतर है यह वही पार्लेमेंट स्ट्रीट है जिसके बारे में दिल्ली पुलिस दावा कर रही है कि उसने आयोज़ुकों से कहे दिया था कि यह आयोज़न यह विरोध प्रधर्शन नहीं हो सकता लेकिन उसके बावजूद यह विरोध वीडियो रिकॉर्ट किया गया इसके आयोज़क भी कौन है वह भाश्पा दिल्ली से सीधे सीधे चुड़े हुए योग है जो अश्वनी गिरफतार हुए हैं वो सुप्रीम कोर्ट में वकील रहे हैं उनके साथ जब शुरू में प्रचार प्रसार फेस्बुक पे चल रहा है इसके बाज जो प्रदर्शन हुआ वह भारत जोड़ो आंदोरं के तहट हुआ बैनर वहां जो लगा हुआ ता दोनों के मुद्वे बिल्कुल एक थे जो बैनर मैंने देखा उसमें कुश्पेंड पुल शेष्ट जो एक जमाने में पत्रकार हुआ कर देते प्रेस क्लब आजपा के पहले स्पोक्सपर्सन की रहे इन लोगों ने बहुत ही रोचग धंग से आकरशुत करने के लिए पांच बुद्वों को केंडर में रखा था इन्होंने कहा था कृष्ण ने पांच गाउं मांगे थे हम इस सरकार से पांच कानून मांग रहे हैं अब देखिए जो इनका बैनर और पोस्टर है दोनों ही भारत बचाओ आंगोलन और भारत जोड़ो आंगोलन जो आठ अगस्त को जंतर मंतर पर होना है दोनों के बैनर और टेक्स्ट बिल्कुल एक है समान शिक्षा यानि जो माइनॉर्टी अपने स्कूल कॉलेजिस चलाती है मदर से चलाती है उसे बंग किया जाए समान नागरिक सहिता गुष्पैट नियंतरण धर्मांतरण नियंतरण जनसंध्या नियंतरण यह सब कुछ यह लोग कर रहे हैं उस समय जब मोधी सरकार को स सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि चाहें वो पुष्पेंद्र हो या फिर अश्वनी इनके पीछे इनके जर्ये क्या मकसब साथा जा रहा है यह सारी प्रोनोलोजी समझने के यह सबसे जरूरी बात है कि आखिर इस समय क्यों यह लोग इन मुद्रों को सामने लाकर देखल बढ़ी बज़ा है कि सब्सक्राइब धरिए है किसांगों के बुद्रे ग्युक्रें वह वापस उसे इंदु-मुसलमान करने की बहुत जरूरत है और आखिर में हम बात करेंगे कि इंदी स्वास मंत्राय दौरा आज बुद्धवार यानि 11 अगस्त को जारी आकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में 38,330 पर नए मामले दर्ज किये गये हैं इसके अलावा कोरोना से 470 में मरीजों की मौत हो चुकी है साथ इसी दौरान देश भर में कोरोना से पिड़ित 40,013 मरीजों को ठीक किया गया है और अक्टिव मामलों में 2,157 मामले कम हो गये हैं देश में कोरोना के मामलों की संक्या बढ़कर 3,20,36,511 हो गई है जिन में से अब तक 4,39,189 लोगों की मौत हो चुकी है देश में कोरोना से पिड़ित 87,045 फीस दी यानि 3,12,20,980 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में अक्टिव मामलों की संक्या गटकर 1,2,21 फीस दी यानि 3,86,351 हो गई है स्वासमंत्राली की तार जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक क्यावन करोड़ 90,80,524 डोज दी जा चुकी है जिन में से 41,38,646 वैक्सीन की डोज पिछले 24 गंटों में दी गई है आज के डेली रॉंड़ अप में बस इतना ही न्यूस क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें साती देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिस वैबसाइट भी जरूर देखें फेस्बूक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें न्यूस क्लिक देखने के लिए शुक्रियां